हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। और दोस्तों यहाँ पे आज करने वाले हम बहुत ही आपके अच्छे अच्छे क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों बहुत ही अच्छे से कंसंट्रेट करके इसको जो है आपको पढ़ना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपकी स्क्रीन पे सबसे पहला जो क्वेश्चन है आपका ये, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी दोस्तों? तो ये जो सबसे पहले बिछाई गई थी ये आपका लॉर्ड डलहौजी के समय आपका जो है बिछाई गई थी। और आपको मालूम है दोस्तों कि अठारह सौ तिरपन में आपका जो है आपका ये सबसे पहले आपका रेल चली। ये कहाँ कहाँ से बीच चली आपका, ये आपका मुंबई से आपका थाने के बीच जो है आपकी ये रेल चलाई गई थी इसमें। इसी के साथ साथ एक क्वेश्चन और है इनका, देखिए आपका राज्य अपहरण नीति, ठीक है, राज्य अपहरण नीति किसकी है दोस्तों? राज्य अपहरण नीति या व्यापकगत जो सिद्धांत है वो आपका लॉर्ड डलहौजी का ही है। और इसी के साथ साथ देखिए इन्होंने जो सबसे पहले राज्य कौन सा हड़प लिया गया था इनके द्वारा, तो वो था आपका सतारा। देखिए आपका कौन सा था दोस्तों? सतारा, याद रखना है, सतारा सबसे पहले हड़प लिया गया था इनके द्वारा। चलिए दोस्तों आगे, और यहाँ पे देखिए इनके बारे में भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा आपका लॉर्ड कर्जन है, इनका जो ये आपका समय था लगभग आपका 1905 के आसपास था। और इन्होंने ही आपका जो है बंगाल का विभाजन किया था ना, बंगाल का विभाजन 1905 में आपका। इसी के साथ साथ देखिए आपका जो लॉर्ड वेलेजली है इनके बारे में देखिए बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है। देखिए आपका, देखिए आपका जो है सहायक संधि प्रणाली किसकी है, कौन सी आपकी सहायक संधि प्रणाली किसकी है, तो ये है आपकी लॉर्ड वेलेजली की। चलिए दोस्तों आगे, और यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी आपका, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में जो है आपका क्रियान्वित किया गया था ये आपका। दोस्तों ये जो किया गया था आपका विधवा पुनर्विवाह का जो समय था ना आपका, ये, ये था आपका अठारह सौ छप्पन के समय। और इस समय देखिए आपका कौन था आपका, ये थे आपके लॉर्ड कैनिंग के, हो जाएगा इसका आपका आंसर बी ऑप्शन होगा इसमें आपका राइट। देखिए आपका वैसे तो आपका जो डलहौजी का जो समय था ना आपका 1848 से छप्पन का समय था, लेकिन ये जो आपका विधवा पुनर्विवाह किया गया था ये किया गया था आपका लॉर्ड कैनिंग के द्वारा। और इसी में इनके जो एक सहयोगी मान सकते हैं जैसे सती प्रथा का अंत जो है आपका अठारह सौ उनतीस में बेंटिक ने और आपका जो है राजा राम मोहन राय ने जो है मिलकर किया था। तो इसी के साथ साथ यहाँ पे हो जाएगा आपका ईश्वर चंद विद्यासागर, है ना, तो इसको लिख लीजिए आप इसमें विद्यासागर इसमें आपका 1956 के समय आपका इसमें विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब बना, तो ये आपका सॉरी अठारह सौ छप्पन हो जाएगा इसका आपका आंसर इसमें। चलिए इसके बाद आगे, निम्न में से कौन एक भारत का प्रथम वायसराय था? देखिए भाई आपका जो प्रथम वायसराय था ये था आपका लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा, क्योंकि गवर्नर जनरल का जो पद था उसका जो नाम है बदल के आपका कर दिया गया था आपका वायसराय। और ये जो है आपका अठारह सौ सत्तावन के समय भी आपका यही थे आपके लॉर्ड कैनिंग। देखिए आपका इसमें। चलिए दोस्तों इसके अलावा और ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए आपका जैसे आपका लॉर्ड क्लाइव है, तो देखिए इनके बारे में क्वेश्चन आता है आपका द्वैत शासन, कौन सा आपका द्वैत शासन। देखिए द्वैत शासन क्या था, तो दो प्रकार का शासन है ना, एक तरीके से एक तो प्रशासन चलेगा और दूसरा जो है आपका कर जो टैक्स लिए जाते थे उसका देखिए जो टैक्स वाला होगा उसको करेंगे जो अंग्रेजी सरकार इकट्ठा, और आपका जो प्रशासन की देखभाल करेगी वो करेगी आपका भारतीय। तो ये था आपका द्वैत शासन है ना, इसमें पहले राज्य में लागू हुआ फिर आपका केंद्र में लागू हुआ, वो अलग अलग एक्ट के बारे में है, वो आगे हम पॉलिटी में उसकी बात करेंगे। और ये आपका द्वैत शासन किसने लागू किया, तो आपका लॉर्ड क्लाइव ने, और आपका ये समाप्त किसने किया, तो लॉर्ड हेस्टिंग्स ने, है ना, किसने किया था, लॉर्ड हेस्टिंग्स ने। इसी के साथ साथ देखिए आपका लॉर्ड रिपन के बारे में आप देख सकते हैं, ठीक है, इनके बारे में आपका जो है जनगणना, जनगणना जो है आपका देखिए अट्ठारह सौ इक्यासी के आसपास इसको जो है आपका रेगुलर इसमें कर दिया गया था। और इसी के साथ साथ इसमें आपकी जनगणना जो प्रारंभ हुई ये आपका अट्ठारह सौ बहत्तर के समय लॉर्ड मेयो के समय जो है आपका जो है शुरू की गई थी आपकी जनगणना। चलिए दोस्तों आगे और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे आ, आगे स्क्रीन पे। भारत में अंग्रेजों के समय प्रथम जनगणना हुई, ये किसके समय हुई थी जनगणना पहली आपकी, तो ये आपका अट्ठारह सौ बहत्तर के समय किसके समय हुई भाई आपका लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। सी ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका राइट। देखिए और इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन और आ सकता है लॉर्ड डफरिन से रिलेटेड आपका। डफरिन का जो समय था देखिए आपको मालूम है कि जब कांग्रेस की स्थापना हुई, जो है आपकी कांग्रेस की जो स्थापना है किसके दिमाग की उपज कही जाती है कांग्रेस की स्थापना या कांग्रेस, तो ये आपका लॉर्ड डफरिन का, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपका अट्ठारह सौ पिचासी में जो है आपकी कांग्रेस की स्थापना हुई, किसके समय, लॉर्ड डफरिन के समय आपका इसमें जो है, ठीक है। इस समय आपका देखिए एक जो अंग्रेज थे कौन थे आपका ए ओ ह्यूम है ना, ए ओ ह्यूम, ठीक है। इनका जो पूरा नाम है एलन ऑक्टेविन ह्यूम था इसमें आपका, ठीक है। तो कांग्रेस की जो स्थापना की ए ओ ह्यूम ने, और आपका किसके समय, तो लॉर्ड डफरिन के समय हो जाएगा इसमें। चलिए आगे क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये और मैच करने वाला क्वेश्चन है देखिए आपका ये, तो इसमें आपको मैच करना है दोस्तों। देखिए इसको जो भी आपको मालूम है पहले सबसे पहले वो देख लीजिए। आपको मालूम है कि आपका 1905 में बंगाल का विभाजन किया गया था आपका लॉर्ड कर्जन के द्वारा, है ना। तो इसमें आपका चार का हो जाएगा सी, है ना, चार पे सी किसमें आ रहा है भाई आपका इन दो ऑप्शनों में आ रहा है, तो ये सीधा सीधा ये आपके ऑप्शन तो सीधा आपके ये कट गए है ना इसमें।
इसके बाद देखिए आपका हो जाएगा आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक ने जो है सती प्रथा का जो है निषेध किया था या अंत किया था, तो दो पे एक इसमें है आपका, यानी कि सेकंड में दो किसमें है भाई आपका, ये वाला तो कट गया आपका, वैसे ही आपका ऑप्शन कट रहा था, तो इसमें आपका ए आ रहा है, तो ये सीधा सीधा आंसर निकल जाएगा आपका ए ऑप्शन राइट। अब इसके अलावा भी देख लेते हैं, अभी हमने बताया था कि राज्य हड़प नीति या व्यापक गत का जो सिद्धांत है वो किसका था, लॉर्ड डलहौजी का। तो ये हो जाएगा ए का डी हो जाएगा, ए का डी किसमें आ रहा है, इसी में आ रहा है आपका ए का डी, और बी का इसमें, सॉरी थर्ड का इसमें हो जाएगा आपका स्थान, आपका स्थानीय स्वशासन आपका जो है, इसके जनक कौन थे, लॉर्ड रिपन थे, स्थानीय स्वशासन के जनक लॉर्ड रिपन। तो तीन का हो जाएगा इसमें आपका बी। तो सारे के सारे आपके ऑप्शन मैच हो गए बहुत ही अच्छे से। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, यहाँ पे आगे आपका जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ प्रारंभ हुई थी दोस्तों, ये आपका, तो ये जो प्रारंभ हुई थी ये आपका 10 मई अठारह सौ सत्तावन को जो ये शुरू हुई थी, ये हुई थी आपका मेरठ से। इसमें हो जाएगा आपका सी ऑप्शन आपका राइट। देखिए, और इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे क्रांति से रिलेटेड ये क्वेश्चन आएगा आपका कि किन किन क्षेत्रों से जो है आपका क्रांतिकारियों ने जो है आपका इसमें विरोध किया अंग्रेजों का या सेना का नेतृत्व किया। देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं आपका मेरठ के अंदर, यहाँ पे थे आपके कदम सिंह, है ना, कदम सिंह थे आपके इसमें, ठीक है। तो कदम है ना, मैं मैं से हो जाएगा मेरठ, तो ये आपका मैच हो गया। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे लखनऊ में आपकी, लखनऊ या अवध में थी आपकी बेगम हजरत महल, बेगम हजरत महल आपकी इसमें हो जाएगा आपका। और इसी के साथ साथ देखिए आपका यहाँ पे कानपुर में आपके नाना साहब, नाना साहब थे। देखिए आपका क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाएगा आपका, कानपुर न से नाना है ना, और न से हो जाएगा आपका कान में नया आ रहा है ना इसमें, तो ये आपका हो जाएगा। इसके साथ साथ देखिए आपका झांसी और आपका ग्वालियर, यहाँ पे कौन थी देखिए आपकी, यहाँ पे थी आपकी झांसी की रानी, तो इसमें हो जाएगा आपका देखिए दोस्तों झांसी की रानी। और इनका देखिए बचपन का नाम, इनके पुत्र का नाम, इनके पति का नाम है ना, वो सब देख लेना, बहुत ही आपके इंपॉर्टेंट है आपका इसमें। चलिए दोस्तों आगे, और इसके अलावा ये पूछा जा सकता है कि अलग-अलग जो स्थान है देखिए इलाहाबाद में आपका जो है आपका लियाकत अली थे, ठीक है, और आपका बिहार में कुंवर सिंह थे आपका। तो सभी के सभी आप देख लेना, वो बाकी आपका टॉपिक में वो आपको मिल जाएगा देखने को। चलिए इसके बाद क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपका जगदीशपुर के राजा थे, ये आपका अठारह सौ सत्तावन के जो है आपका संबंधित है ये आपके व्यक्ति। तो जगदीशपुर के राजा कौन थे, देखिए भाई आपका ये कुंवर सिंह थे आपके, कुंवर सिंह जगदीशपुर बिहार में जो है आपका राजा थे दोस्तों। इसी के साथ साथ देखिए आपका जो नाना साहब है ये आपका कानपुर के थे।
और इसी के साथ साथ देखिए दोस्तों ये बाकी आपका कुंवर सिंह, लक्ष्मीबाई ये सब हो गया इसमें, झांसी की रानी। इसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें आपका अठारह सौ सत्तावन के निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसका नाम वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? तो किसका नाम था दोस्तों ये पांडुरंग? देखिए आपका कुंवर सिंह का नहीं था ये आपका, इसमें मंगल पांडे का भी नहीं था। अब देखिए आपको जो है आपका नाना साहब या तात्या टोपे में से एक था। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा सीधा सीधा आपका हो जाएगा तात्या टोपे, आपका बी ऑप्शन होगा इसमें राइट। देखिए हमेशा ये क्वेश्चन जो कंफ्यूज करेगा तात्या टोपे और नाना साहब में से करेगा, लेकिन आप इसमें आप कैसे करेंगे, इसमें तात्य में आधा तैयार है ना इसमें, और लेकिन इसमें भी आपका आधा रह आ रहा है, तो इसमें आप मैच कर लेना आधा रह आधा तय है ना, ये तो पूरा फुल है तो इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं, ये तो होगा नहीं, तो इसमें हो जाएगा आपका बी ऑप्शन आपका राइट। चलिए आगे, यहाँ पे क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये भी आपका। नील दर्पण नाटक का लेखक कौन था? देखिए नील दर्पण नाटक का जो लेखक था दोस्तों ये थे आपके दीन बंधु मित्र, इसमें हो जाएगा आपका सी ऑप्शन आपका राइट। देखिए दोस्तों इसके अलावा देखिए यहाँ पे आप इसको भी देख सकते हैं, बंकिम चंद्र चटर्जी, आनंद मठ जो लिखा गया था दोस्तों वे बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया था। आनंद मठ, आनंद मठ किसके द्वारा लिखा गया? बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा। चलिए दोस्तों, और देखिए जितने भी लाइव है दोस्तों सभी आप जो है आप कमेंट करें, और दोस्तों सभी के सभी आप वीडियो को लाइक भी कर दीजिए इसमें आपका। चलिए दोस्तों इसमें है 1921 का मोपला विद्रोह हुआ था दोस्तों। ये मोपला विद्रोह जो हुआ था दोस्तों ये हुआ था आपका केरल में मालाबार तट पे आपका, इसमें हो जाएगा दोस्तों आपका सी ऑप्शन आपका राइट। देखिए अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप सभी के लिए, और दोस्तों ऐसे ही अलग अलग सब्जेक्ट के आपके पास जो समक्ष है अच्छे अच्छे क्वेश्चन आएंगे, बस अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए इसमें अपनी। देखिए यहाँ पे आपका मालाबार, देखिए आपका ये कहाँ पे है आपका केरल का जो तट है दोस्तों ये मालाबार है आपका। और इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे ये जो आपका विद्रोह हुआ था ये आपका जो मोपला प्रयोग होता है ये मुस्लिमों के लिए प्रयोग होता है, मुस्लिम व्यक्तियों के लिए, है ना, जो वहाँ के जमींदार थे, है ना, जमींदार थे, और इनकी जो लड़ाई थी वहाँ पे कुछ जो जमाखोरी व्यक्ति थे, अंग्रेज थे, तो उनके साथ ये जो है इनका विद्रोह हुआ था। कुछ उनमें हिंदू भी थे, कुछ उनमें अंग्रेज भी थे दोस्तों। तो ये मोपला शब्द किसके लिए प्रयोग होता? मुस्लिमों के लिए प्रयोग होता, केरल में मालाबार तट से संबंधित है। 1921 में ही आपका विद्रोह हुआ दोस्तों। चलिए और देखिए यहाँ पे आपका तेलंगाना से रिलेटेड आपका क्वेश्चन आया था अभी सीटेट में दोस्तों, ये पूछा गया था आपका कि आपका आंध्र प्रदेश से कौन सा राज्य अलग हुआ, ये कब हुआ, ये जरूर आप देख लेना इसमें। इसके बाद देखिए आपका जो विदर्भ क्षेत्र है ये आपका सूखा क्षेत्र है आपका, क्या है दोस्तों, सूखा क्षेत्र ये आपका विदर्भ है ना, ये कहाँ का है, ये है दोस्तों आपका महाराष्ट्र का। बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका विदर्भ क्षेत्र।
चलिए दोस्तों, आप सभी देखिए अच्छे से जो है आप कमेंट करते रहे सभी और अच्छे से वीडियो को लाइक कर दीजिए आप जितने भी आप लाइव है दोस्तों। चलिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक थे कौन थे बंगाल के संस्थापक? इसमें एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक ये थे दोस्तों आपका सर विलियम जोन्स। इसमें हो जाएगा आपका ए ऑप्शन आपका राइट। और इसी के साथ साथ देखिए आपका यहाँ पे जेम्स प्रिंसेप की बात करें तो यहाँ पे आपको मालूम है अशोक का जो ब्राह्मी लिपि का शिलालेख पढ़ा गया था अठारह में, ये जेम्स प्रिंसेप के द्वारा जो है आपका पढ़ा गया था। और ये कहाँ के थे दोस्तों? ये थे आपके फ्रांस के। कहाँ के थे ये आपके? फ्रांस के। इसमें प्रिंसेप में प्यार है, इसमें यहाँ पे आपका प्यार है, पैफ है, इसमें आप ऐसे मैच कर लेना, ठीक है। और यहाँ पे आपका विलिकिंस है ना, इनके द्वारा जो है आपका गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया, गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया दोस्तों आपका। तो ये जितने भी आपके ऑप्शन होते हैं उनके बारे में थोड़ा सा जरूर देखें, क्योंकि देखिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनता तब भी आप उस क्वेश्चन को बहुत ही इजीली आप बना सकते हैं। देखिए इसके बाद यहाँ पे आगे क्वेश्चन जो है आपका ये लॉर्ड मैकाले संबंधित है, ये किससे संबंधित है लॉर्ड मैकाले? ये अंग्रेजी शिक्षा से थे आपका। तो इसमें सीधा सीधा ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपका सी ऑप्शन आपका राइट दोस्तों। और यहाँ पे इसके अलावा देखिए आपका जैसे सती प्रथा की समाप्ति से आपका, तो ये सती प्रथा की समाप्ति कब हुई? ये हुई थी आपका अठारह में आपका राजा राम मोहन राय ने भी इसमें जो है मिलकर कार्य किया था, विरोध किया था। और उस समय जो व्यक्ति थे अंग्रेज थे, लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। चलिए दोस्तों आगे, और अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके समक्ष आज जो है यहाँ पे प्रस्तुत किए गए आपका। यहाँ पे देखिए आपका सैंडलर आयोग संबंधित था, देखिए आपका ये सैंडलर आयोग जो संबंधित था दोस्तों ये था आपका 1917 से आपका, ठीक है। सैंडलर आयोग, ये जो माइकल सैंडलर थे आपके, ये थे आपके किससे संबंधित थे आपके? शिक्षा से संबंधित आपका सी ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका राइट। चलिए दोस्तों आगे क्वेश्चन आपका यहाँ पे आपकी स्क्रीन के ऊपर, चार्ल्स वुड का आदेश पत्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? जो कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता था, ठीक है। चार्ल्स वुड डिस्पैच ये आपका था अठारह सौ चौवन, तो ये हो जाएगा सीधा सीधा ए ऑप्शन आपका राइट, शिक्षा से संबंधित था, भारतीय शिक्षा का Magna Carta. Charles Wood dispatch जैसे चार्ल्स जैसे हो जाएगा आपका चौवन, तो इसको जरूर याद रखना है आपका। चलिए दोस्तों आगे, आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन है आपका, किसको भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है दोस्तों? किसको कहा जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण का पिता या आधुनिक युग का दूत, है ना, या भारतीय जागरण का दूत किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका राजा राम मोहन राय को दोस्तों। ए ऑप्शन हो जाएगा इसमें राइट। इसके अलावा देखिए इन्होंने आपका जो है 1828 में ब्रह्मा समाज की स्थापना की। क्या की थी दोस्तों? ब्रह्मा समाज की स्थापना। ठीक है, कैसे याद करेंगे? वैसे ब्रह्मा, वैसे यहाँ पे आप दो को क्या लिख सकते हैं? बी, और इसको आठ को लिख सकते हैं आप एच। वैसे ब्रह्मा वैसे बच, और किसने की? बै में क्या आ रहा है? रे आ रहा ना, तो रे से हो जाएगा आपका राजा राम मोहन राय दोस्तों। ठीक है, और इसी के साथ साथ देखिए इनकी जो पुस्तक है आपका, ये है आपका मिरातुल अखबार, मिरातुल अखबार हो जाएगा इसमें। और इसी के साथ साथ देखिए आपका संवाद कौमुदी, संवाद कौमुदी है ना, ये हो जाएगा आपका इसमें। चलिए दोस्तों इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे आप और देख लीजिए यहाँ पे विवेकानंद जी के बारे में। ठीक है, इन्होंने अट्ठारह सौ तिरानवे में विश्व धर्म सम्मेलन जो हुआ था आपका शिकागो में, उसमें दोस्तों भाग लिया था। ठीक है, शिकागो में आपका अठारह सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद ने, है ना, इसमें स आ रहा है, इसमें आधा स आ रहा है, यहाँ पे पूरा स आ रहा है। इसके बाद कब ये आपका लिया था भाग आपका शिकागो में, तो सी है ना, सी की आवाज आ रही है, तो इसको हम तीन को क्या कह सकते हैं आपका सी कह सकते हैं। अठारह सौ तिरानवे में इनके बचपन का नाम जो था देखिए नरेंद्र नाथ था। और इनका जो ये आपका विवेकानंद जी जो है, इनका आपका स्वामी विवेकानंद जो नाम रखा ये बदल के आपका किसने रखा था, ये थे आपके महाराजा खेतड़ी, है ना, जिन्होंने इनको जो है शिकागो अपने खर्च पे जो है भेजा था। और महाराजा खेतड़ी जो थे आपका, उनका जो नाम था अभिजीत था, वे आपके राजस्थान से थे आपका। इनके गुरु कौन थे? इनके गुरु थे रामकृष्ण परमहंस। कौन थे? गुरु रामकृष्ण परमहंस। इसी के साथ साथ इन्होंने स्वामी विवेकानंद ने जो है आपका रामकृष्ण मिशन की स्थापना की, रामकृष्ण मिशन की स्थापना की, ये की थी आपका अठारह सौ सत्तानवे में दोस्तों। चलिए दोस्तों, आप अगर आपसे पूछा जाए रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की, आपका रामकृष्ण परमहंस या स्वामी विवेकानंद, तो आंसर हो जाएगा आपका स्वामी विवेकानंद दोस्तों। चलिए आगे, और यहाँ पे इनके बारे में थोड़ा सा और देखिए आप, स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में देखिए। इन्होंने जो है दोस्तों आपका आर्य समाज की स्थापना की थी, आर्य समाज की स्थापना की। कब की थी? 1875 में। कब की? यहाँ पे कहाँ पे की? ये तो ये की थी आपका बम्बई में। और बम्बई के कुछ समय बाद जो है ये इनका जो मुख्यालय था वो लाहौर जो है बना देगा था। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है दोस्तों कि शुद्धि आंदोलन किससे संबंधित था? तो शुद्धि आंदोलन जो संबंधित है दोस्तों ये है आपका दयानंद सरस्वती जी से संबंधित आपका शुद्धि आंदोलन। देखिए इसमें क्या आते कुछ जो आपके हिंदू मुस्लिम बना दिए गए थे बहुत पहले, तो वो फिर से जो है आपका हिंदू धर्म में जो है आ सकते थे। तो ये था आपका शुद्धि आंदोलन। चलिए दोस्तों आगे, और यहाँ पे आगे जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, ये क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय धर्मों की संसद से किसका नाम जुड़ा है दोस्तों? किसका नाम जुड़ा है? कौन गए थे आपके शिकागो में? तो सीधा सीधा आपका सीधा आंसर हो जाएगा इसमें आपका स्वामी विवेकानंद, आपका सी ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका राइट। देखिए बाकी क्वेश्चन देखिए आपका, इनके बारे में भी आपका डिटेल आपको जो है मालूम है दोस्तों। वे आपका कृष्ण परमहंस के बारे में, राजा राम मोहन राय के बारे में, दयानंद जी के बारे में और विवेकानंद जी के बारे में। चलिए दोस्तों आगे, और यहाँ पे आगे आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन ये है आपका सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई थी। देखिए आपका किसके द्वारा आपका, तो ये की गई थी आपका सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई आपका दयानंद सरस्वती जी के द्वारा। तो इसमें हो जाएगा आपका डी ऑप्शन आपका राइट आपका। अगर इसके अलावा और रचना पूछी जाए देखिए आपका जैसे आपका इसमें विवेकानंद जी के द्वारा, तो इसमें हो जाएगा आपका ज्ञान योग कर्म योग जो है इनकी पुस्तक थी। और अगर आए क्वेश्चन आपका गांधी जी की पुस्तक, तो इनकी जो फेमस एक पुस्तक है इंडियन ओपिनियन है ना, इंडियन ओपिनियन इनकी पुस्तक है। और अगर राजा राम मोहन जी के बारे में आपसे पुस्तक के बारे में पूछा जाए तो सीधा सीधा हो जाएगा इसमें आपका संवाद कौमुदी और आपका मिरातुल अखबार। चलिए दोस्तों आगे आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन ये है आपका सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की गई थी आपका, तो ये आपका किसके द्वारा की गई? तो ये आपका की गई थी गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी या भारत सेवक मंडल, सर्वेंट है ना, भारत सेवक मंडल की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी। ठीक है दोस्तों, और गांधी जी के गुरु थे आपके, गांधी जी के गुरु थे आपके गोखले, और गोखले के जो गुरु थे दोस्तों ये थे आपके रानाडे। गांधी के गोखले, गोखले के आपके रानाडे दोस्तों। और इसमें देखिए आपका अगर ये आपसे पूछा जाए सरोजिनी नायडू जी के बारे में, तो ये आपकी उत्तर प्रदेश की जो है पहली राज्यपाल थी किसी भी राज्य की बनने वाली, और ये जो है आपकी कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला थी। और ये कब बनी थी आपका? ये बनी थी आपका दोस्तों 1925 में, है ना, ये बनी थी आपकी कानपुर में आपका।
चलिए दोस्तों आगे क्वेश्चन आप सभी के लिए देखिए आपका, ये भी आपका मैच करने से है आपका, तो इसको मैच करते अच्छे से, और मैचिंग वाला जो क्वेश्चन होता है बहुत ही आपका इजी होता है दोस्तों, तो इसको अच्छे से आप मैच करना। तो यहाँ पे देखिए आपका रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की, तो स्वामी विवेकानंद जी ने की थी आपका। तो बी पे एक किसमें आ रहा है, तो बी पे एक जो आ रहा है ना, सीधा सीधा आपको आंसर मिल गया, सी ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका राइट। देखिए आपका सत्य शोधक समाज की जो स्थापना की ये की थी आपका ज्योतिबा फुले जी के द्वारा। देखिए सी पे चार किसमें आ रहा है आपका, सी ऑप्शन में देखिए आप इसमें पूरा सी की जो लाइन है इसमें चार किसमें आ रहा है, तो यहाँ पे आ रहा है, बिल्कुल आपका राइट मिला है। प्रार्थना समाज तो आपका Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh की स्थापना की गई आपका सर सैयद अहमद खाजी के द्वारा आपका। इसमें हो जाएगा डी पे तीन आपका, डी पे तीन आ रहा है, बिल्कुल राइट है अभी तक इसमें। इसके बाद प्रार्थना समाज की जो आपका ये स्थापना है या संबंधित है आपका, है ना, तो ये है आपका महादेव गोविंद रानाडे जी इसमें। तो ए का हो जाएगा आपका दो, बिल्कुल ये भी आपका मैच हो गया, तो इसमें आपका सी ऑप्शन है आपका राइट। अगर आपको ऐसे क्वेश्चन में एक भी मालूम है तब भी पॉसिबिलिटी होती है कि आप इसका सही आंसर अच्छे से निकाल सको, तो इसीलिए बाकी जो ऑप्शन में क्वेश्चन आता है तो उसको भी अच्छे से जो है देखा करो दोस्तों। देखिए आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था दोस्तों? तो भारत का जो वायसराय था, कांग्रेस की स्थापना कब हुई? अठारह सौ पिचासी में, है ना। तो देखिए आपका ये हो जाएगा लॉर्ड डफरिन, डी ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका राइट। देखिए कैनिंग की बात करें तो कैनिंग का जो समय था वही आपका, तो कैनिंग का जो समय था आपको मालूम है कि अठारह सौ सत्तावन के समय थी ये आपका, ठीक है। और रिपन का जो समय था, रिपन, लिटन रिपन है ना, रिपन का जो समय था आपका अठारह सौ बयासी के आसपास इनका समय था। और देखिए आपका लिटन जो थे आपके रिपन से पहले थे, यानी कि बयासी से पहले थे आपका ये। तो चलिए दोस्तों आगे, और लिटन के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे क्वेश्चन आप नोट कर लेना, लॉर्ड लिटन के बारे में, ले से लिटन और ले से आपका हो जाएगा आपका लेखक। ये लेखक के रूप में जाने जाते थे दोस्तों, लेखक थे ये और आपका कवि भी थे। चलिए दोस्तों आगे, और यहाँ पे आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? दोस्तों ये जो स्थापना हुई थी आपका अठारह में हुई थी आपका, तो इसमें हो जाएगा आपका ए ऑप्शन आपका राइट। देखिए आपका पहला स्थापना कब हुई? पिचासी में। इसके बाद पिचासी में ही आपका अधिवेशन हुआ, फिर छियासी में अधिवेशन हुआ, सतासी में और आपका अट्ठासी में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए आपका पहला हो जाएगा आपका पिचासी, फिर आपका छियासी, फिर आपका जो है दोस्तों ये सतासी और फिर आपका जो है अट्ठासी। देखिए आपका ये पहले आपका इसको चार का क्रम है ना ये, इसके बाद आप ऐसे कर लेना बकमई है ना, ठीक है, बकमई है ना। पहला जो अधिवेशन हुआ पिचासी वाला बंबई में हुआ, दूसरा आपका छियासी का कलकत्ता में हुआ, तीसरा आपका जो है दोस्तों ये सतासी वाला मद्रास में हुआ और जो चौथा था अट्ठासी वाला ये आपका इलाहाबाद में हुआ। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा कि पहले में किसने आपके अध्यक्षता की, दूसरे में, तीसरे में और चौथे में, ठीक है। बकमई यहाँ पे आपके व्यक्ति आ जाएंगे तो इसमें आप व्यक्ति कर लेना बैनर, दादा, तैयब, जॉर्ज, है ना, बैनर दादा तैयब जॉर्ज। यानी कि पहले में जो ये आपकी अध्यक्षता की डब्ल्यू सी बैनर्जी ने की, दूसरे में आपकी दादा भाई नेहरू जी ने की, तीसरे में आपका आपका मद्रास में आपका बदरुद्दीन तैयब जी ने की और चौथे में आपका ये जो लॉर्ड जॉर्ज थे आपके ये अंग्रेज थे। तो पहले में पहले भारतीय ने की, है ना, दूसरे आपके जो थे या दूसरे में ये पहले पारसी थे और तीसरे में जो अध्यक्षता की ये पहले मुस्लिम थे और चौथे जो अधिवेशन हुआ इसमें पहले अंग्रेज थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये आपका। चलिए आगे, और यहाँ पे आगे जो क्वेश्चन है दोस्तों आपकी स्क्रीन के ऊपर ये है आपका, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी? यानी कि पहली कांग्रेस की महिला अध्यक्ष थी आपका एनी बेसेंट, ये हो जाएगा आपका बी ऑप्शन आपका राइट। ये कब बनी थी? ये बनी थी भाई आपका 1917 में, आपका 1917 में आपका कलकत्ता में, आपका कलकत्ता। और इनकी पुस्तक पूछी जाएगी आपका, पुस्तक इनकी जो है आपका कॉमन बिल, कॉमन बिल और आपका न्यू इंडिया, कॉमन बिल और आपका न्यू इंडिया हो जाएगा इसमें आपका। और अगर बात करें नायडू जी की तो ये बनी थी आपका 1925 में आपका कानपुर में आपका। चलिए दोस्तों आगे क्वेश्चन जो है ये आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो बहुत ही अच्छे से आप इसको बता सकते हैं कि ये हो जाएगा सीधा सीधा आंसर इसका डी ऑप्शन होगा आपका राइट, बदरुद्दीन तैयब जी। देखिए आप इसमें, इसके बाद यहाँ पे जो शौकत अली थे ये आपके जो अली बंधु थे आपके मोहम्मद अली, शौकत अली, है ना, इनको कहते थे अली बंधु, मोहम्मद अली और आपका शौकत अली। चलिए दोस्तों इसके बाद आगे यहाँ पे जो क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर ये है आपका, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में उदारवादियों से जुड़ा नहीं था, है ना? उदारवादी यानी कि कह सकते हैं कि एक दो जो ग्रुप थे, एक उग्रवादी दल, एक आपका उदारवादी दल, है ना। नरम आपका जो था नरम दल वो उदारवादी था और एक गरम दल था वो उग्रवादी था, है ना। तो इसमें देखिए आपका ये हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, भाई ये आपके गरम दल के थे, है ना, गरम दल या उग्रवादी दल के ये नेता थे, तो जुड़ा नहीं है उदारवादी से। बाकी देखिए मेहता जी और दादाजी और इसमें आपका गोपाल जी, ये आपके उदारवादी थे। और आपने सुना भी होगा आपका लाल बाल पाल, ये क्या थे आपके, ये उग्रवादी दल के नेता थे दोस्तों। चलिए आपका यहाँ पे और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये आपका, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? भाई नारा जो दिया था ये आपका भगत सिंह जी ने दिया था। अब इसमें हो जाएगा आपका सी ऑप्शन आपका राइट। अगर इसकी रचना पूछी जाए, देखिए आपकी रचना किसने की, तो रचना जो की थी आपकी दोस्तों ये की थी आपका इकबाल जी के द्वारा रचना की गई। और इसका जो नारा दिया गया या किसके द्वारा ये प्रयोग किया गया, ये भगत सिंह जी के द्वारा आपका जो है प्रयोग किया गया था दोस्तों। चलिए आगे, ये क्वेश्चन आपका देखिए आपका स्क्रीन के ऊपर देखिए आपका भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को कब फांसी दी गई, देखिए आपका, तो ये आपका 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को जो है विधानसभा में जो बम फेंका था, इसी वजह से इनको जो है आपका फांसी कब दी गई, इनको दी गई थी आपका 23 मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, है ना। इसमें हो जाएगा आपका ए ऑप्शन आपका राइट दोस्तों। चलिए आगे, गदर पार्टी की स्थापना हुई, देखिए आपका किस वर्ष हुई गदर पार्टी की स्थापना, तो ये हुई थी आपका 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी आपका 1913 में। और देखिए आपका सैन फ्रांसिस्को, है ना, लाला हरदयाल के द्वारा, हरदयाल के द्वारा सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में ये जो है आपका स्थापना की गई। इसके अलावा देखिए ये और ऑप्शन है तो आप इसको कैसे देख सकते हैं। देखिए 1907 में कौन सी घटना हुई, 1907 में हुई आपका सूरत अधिवेशन। सूरत अधिवेशन हुआ जिसमें कि कांग्रेस दो भागों में बट गई थी, जो कि आपका 1916 में जो अधिवेशन हुआ आपका लखनऊ में, उसमें जाके आपकी मिली दोस्तों। इसके अलावा देखिए ये और ऑप्शन है आपका यहाँ पे 1917 में क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे हुआ था गांधी जी के द्वारा पहला सफल आंदोलन हुआ था, जो कि आपका चंपारण में आपका हुआ था, नील की खेती से संबंधित था, जो कि तीन बटे बीस भाग पर नील की खेती करनी होती थी, जिसको कहते थे तीन कठिया पद्धति आपका, ठीक है दोस्तों। और ये जो आपका ये आंदोलन था किसने सौंपा था, राजकुमार शुक्ल ने जो है इनको सौंपा था।
इसके अलावा देखिए आप इसको देख सकते हैं कि 1920 में क्या हुआ, तो गांधी जी के द्वारा जो है आपका असहयोग आंदोलन चलाया गया था दोस्तों, असहयोग आंदोलन इसमें आपका। चलिए दोस्तों आगे जो क्वेश्चन है आपका ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था दोस्तों? मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी आपका, ये हुई आपका 1906 में आपका, कहाँ पे हुई इसकी स्थापना? ये हुई थी आपकी ढाका में, है ना। कहाँ पे हुई थी आपकी? ढाका, बांग्लादेश में आपका। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे आपका? ये थे आगा खां, आगा ढाका, है ना। ऐसे कर सकते हैं, किसने की या अध्यक्ष कौन थे आपके? तो ये थे आपके आगा खां ढाका, है ना, इसमें 1906 में आपका। चलिए दोस्तों इसके अलावा आपका जो क्वेश्चन है आपका स्क्रीन के ऊपर काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी आपका। देखिए 1912 में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाई गई उस समय भारत का वायसराय कौन था भाई? देखिए अभी ये क्वेश्चन पूछा था आपके B.Ed entrance में, ठीक है, कि 1912 में राजधानी परिवर्तन हुई कलकत्ता से दिल्ली, है ना, लाते समय, तो उस समय देखिए हार्डिंग बम कांड हुआ था जिसमें कि आपका रास बिहारी बोस ने जो है इनकी बग्घी पर गिरा दिया गया था। तो उस समय व्यक्ति कौन थे या वायसराय कौन थे? ये थे आपके लॉर्ड हार्डिंग, है ना। 1912 में आपका जो है बम कांड हुआ, किसने फेंका इनके ऊपर? बिहारी ने, है ना, रास बिहारी बोस। वैसे बम कांड है ना, वैसे बारह और वैसे रास बिहारी बोस हो जाएगा आपका इसमें। और इसी के साथ साथ देखिए आपका लॉर्ड मिंटो, इनका समय क्या था भाई आपका? आपने सुना है कि मार्ले मिंटो सुधार आपका, ठीक है, वो हुआ था आपका 1909 का, है ना। कब हुआ था वो आपका? 1909 का, जिसमें जो है आपका एक तरीके से कह सकते हैं कि सांप्रदायिक हिंसा जो भड़काने का काम किया गया था 1909 का जो एक्ट था मार्ले मिंटो सुधार, इसमें ये आपका किया गया था इसमें, ठीक है, इसमें। और आपका जो अंग्रेज थे उन्होंने जो है आपका मुस्लिमों को एक तरीके से कह सकते हैं कि कुछ जो है आपका रियायतें देकर अपने में जो है उन्होंने मिला लिया था इसमें। चलिए आगे जो क्वेश्चन है देखिए आपका, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया दोस्तों? ये जो पारित किया गया था ये किया गया था मार्ले मिंटो सुधार 1909 में आपका, मार्ले मिंटो है ना, मिंटो। और इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे अगर इसके बारे में बात करें दोस्तों 1905 में, तो यहाँ पे किया गया था बंगाल विभाजन। 1920 वाला आपको मालूम है कि असहयोग आंदोलन चलाया गया था गांधी जी के द्वारा। चलिए दोस्तों आगे स्क्रीन के ऊपर जो क्वेश्चन है आपका ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका। 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये दोस्तों की थी आपका एसी मजूमदार जी के द्वारा आपका। इसमें हो जाएगा आपका डी ऑप्शन आपका राइट। देखिए चलिए दोस्तों आपका यहाँ पे और कांग्रेस इसमें जो है आपका मिली थी, जो दो भागों में बट गई थी, उदारवादी और आपका उग्रवादी दल या नरम दल या गरम दल में देखिए आपका इसमें। इसके बाद यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है आपका, गांधी के नाम से पहले महात्मा जोड़ा गया। देखिए दोस्तों इसमें चंपारण सत्याग्रह के दौरान, रोलेट एक्ट के दौरान आपका 1919 में, अमृतसर अधिवेशन में या खिलाफत आंदोलन जो 1920 में हुआ था उस समय। तो ये था आपका चंपारण आंदोलन के दौरान आपका। ये आंदोलन कब हुआ? ये आपका हुआ था 1917 में। रोलेट एक्ट ये जो आपका था या काला कानून इसको कहते थे, ये आपका 1919 के समय था इसमें। और देखिए जब रोलेट एक्ट हुआ उसके बाद हिंसा भड़की, उसके बाद जो है कांड हुआ था ये जलियांवाला कांड, तो उसके बाद जो है उसी समय आपका 1919 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अमृतसर अधिवेशन जो है आपका हुआ था दोस्तों। और इसके बाद यहाँ पे खिलाफत आंदोलन कब हुआ? तो ये हुआ था आपका 1920 में आपका, ठीक है। खिलाफत आंदोलन में आपका जो हिंदू और मुस्लिमों में एकता देखने को मिली थी पहली बार आपका। चलिए दोस्तों आगे जो क्वेश्चन है आपका, ये बारदोली सत्याग्रह 1928 का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया दोस्तों? ये किया गया था आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा आपका। इसमें हो जाएगा आपका ए ऑप्शन आपका राइट। देखिए इसमें, और देखिए भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो वल्लभ भाई पटेल जी को कहा जाता है और लौह पुरुष कहा जाता है। और इनको जो है रियासतें जोड़ने के लिए जाना जाता है। भारत की जो रियासतें जोड़ी गई वो इन्हीं के द्वारा जो है कार्य किया गया। और देखिए इसी के साथ साथ आपका यहाँ पे सरदार की जो उपाधि दी गई, ये पूछा जाएगा क्वेश्चन कि सरदार की उपाधि पटेल जी को किस सत्याग्रह के दौरान दी गई, तो बारदोली सत्याग्रह। बारदोली कहाँ पे है? ये आपका है दोस्तों गुजरात में है ना। कहाँ पे है? गुजरात में। चलिए आगे, यहाँ पे आगे जो क्वेश्चन है दोस्तों ये है आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो ये आपका जो प्रारंभ किया गया था ये आपका 1920 में जो है आपका प्रारंभ किया गया था। और असहयोग आंदोलन किसके द्वारा? गांधी जी के द्वारा, है ना। और इसमें आपका 1918 में इन्होंने जो है आपका खेड़ा सत्याग्रह आपका या मिल मजदूर आंदोलन जो है आपका हुआ था। इसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे आप ये देख लीजिए गांधी जी के कुछ आंदोलन है, एक आपका 1917 का, एक आपका 18 का, एक आपका हो जाएगा 20 का, है ना, 20 और यहाँ पे आप 24 और आपका यहाँ पे जो है इसको 30 कर लीजिए आप, है ना, इसमें 30 और आपका 42, 1917, 1918, 20, 30, 42, है ना, 17, 18, 20, 30, 42। यहाँ पे आपको मालूम है चंपारण का आंदोलन, है ना, ये आपका खेड़ा का आंदोलन था या मिल मजदूर आंदोलन था, ये आपका असहयोग आंदोलन, ये आपका सविनय आंदोलन और ये था आपका भारत छोड़ो आंदोलन दोस्तों। 17, 18, 20, 30, 42। और इसी के साथ साथ ये क्वेश्चन आएगा कि गांधी जी ने आपके जो तीन गोल में सम्मेलन हुए 1930, 31, 32 आपका कहाँ पे हुए? लंदन में। उसमें किसमें भाग लिया था? तो दूसरे वाले में इन्होंने जो है भाग लिया था। इसी के साथ साथ एक क्वेश्चन और आएगा, गांधी जी ने कांग्रेस के जो जितने भी अधिवेशन हुई उनमें कितनी बार भाग लिया? तो एक बार लिया था दोस्तों। ये कब भाग लिया? 1924 में आपका अध्यक्ष ये आपके बने थे आपका बेलगाम में आपका। चलिए दोस्तों आगे, और आपकी स्क्रीन के ऊपर ये अच्छे अच्छे क्वेश्चन आज जो है आपके लिए रखे गए आपका। यहाँ पे ये है आपका स्वराज पार्टी को स्थापित किया गया था, ये किसके द्वारा आपका? तो ये किया गया था आपका सी आर दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा, चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा आपका। इसमें हो जाएगा आपका सी ऑप्शन आपका राइट दोस्तों। चलिए बाकी आपका देखिए, इनके बारे में भी आपका जो है जानकारी होगी। ये पहले राष्ट्रपति थे और ये संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष भी थे, है ना। और इसी के साथ साथ इनकी जो पुस्तक थी, फेमस पुस्तक है, वो है दी डिवाइडेड इंडिया, है ना। और पटेल जी के बारे में आपको मालूम है, और आपका लाल बाल पाल के बारे में भी जानकारी है, और आपको गांधी जी के बारे में जानकारी है, और आपका यहाँ पे तिलक जी के बारे में ना। महाराष्ट्र में इन्होंने शिवाजी एवं गणपति उत्सव जो है चलाया गया था इनके द्वारा, तिलक जी के द्वारा। और आपको ये भी मालूम है, ये जो है आपके गरम दल के नेता थे। तो कोई भी क्वेश्चन आता है उसका जो जड़ है पूरी उसकी निकाल दीजिए अच्छे से, जैसे ही आपका एग्जाम में आएगा। कोई भी क्वेश्चन आता है उसका आप पोस्टमार्टम जो है अच्छे से कर सकते हैं इस तरीके से, अगर आप अभी से तैयारी करते हैं दोस्तों। चलिए आगे, यहाँ पे आपका पंजाब केसरी की उपाधि किसको दी गई थी? ये दी गई थी आपका लाला लाजपत राय जी को, है ना। सी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों इसमें आपका राइट। और आपको ये भी मालूम है कि जो साइमन कमीशन 1900 आपका 27 में इंग्लैंड में आपका बना था, जो कि 28 में भारत आया, जिसका कि पूरे भारत में जो है विरोध किया गया और लाहौर में इनके द्वारा जो है विरोध किया गया था लाजपत राय जी के द्वारा, और उसी में लाठी चार्ज के दौरान इनकी जो है मृत्यु हो गई थी, जिसका बदला इन्होंने भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जी ने जो है लिया था, और फिर उनको 23 मार्च 1931 को जो है उनको फांसी दे दी गई थी। तो दोस्तों यहाँ पे और कोई भी क्वेश्चन आता है ना, उनका पूरा जो भी ऑप्शन है अच्छे से उसको करिए। लाला हरदयाल जी के बारे में देखिए, आपका डी ऑप्शन है ये आपका 1900 आपका यहाँ पे 13 में गदर पार्टी की स्थापना की गई थी इनके द्वारा। चलिए आगे क्वेश्चन है आपका, गांधी इरविन समझौता हुआ था, ये कब हुआ था? इरविन समझौता ये हुआ था 1931 में। इरविन एक, ऐसे कर लेना, इरविन एक कभी नहीं भूलोगे आप, इरविन एक, तो एक किस में आ रहा है लास्ट में आपका 1931 में दोस्तों। चलिए आगे, और दोस्तों सभी जो है वीडियो को लाइक कर दीजिए अच्छे से, अगर अभी तक किसी ने नहीं किया। यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जवाहरलाल नेहरू के अधीन एक अंतरिम सरकार का गठन हुआ था, ये कब हुआ था दोस्तों? ये हुआ था आपका सितंबर 1946 में आपका सी ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका राइट दोस्तों। चलिए आगे, भारत का अंतिम वायसराय कौन था दोस्तों? भारत का जो अंतिम वायसराय था ये था आपका लॉर्ड माउंटबेटन हो जाएगा इसमें आपका बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका राइट। चलिए आगे यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका, भारत के प्रथम प्रथम व अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये थे दोस्तों आपका सी राजगोपालाचारी, सी ऑप्शन हो जाएगा आपका इसमें राइट। और इसी के साथ साथ देखिए आपका जो राधा कृष्ण जी है ये आपके किस रूप में जाने जाते हैं? तो ये जाने जाते हैं आपके शिक्षक के रूप में, है ना, शिक्षक के रूप में। और शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है भाई आपका? ये मनाया जाता है आपका पाँच, सॉरी इसको पाँच सितंबर, पाँच सितंबर को। अगर बात करें विश्व शिक्षक दिवस की, विश्व शिक्षक दिवस की, तो ये मनाया जाता है अगले महीने में उसी डेट को आपका पाँच अक्टूबर को आपका विश्व शिक्षक दिवस पाँच अक्टूबर को। अगर बात करें शिक्षक दिवस की भारत में तो पाँच सितंबर हो जाएगा इसका आपका आंसर राइट आपका। चलिए दोस्तों आगे जो क्वेश्चन है आपका, ये एक दो क्वेश्चन और बचा है बाकी आपका, इसमें आपको क्रम लगाना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी आपका। राष्ट्रीय आंदोलन की निम्नलिखित घटनाएं हैं आपका। चंपारण आंदोलन आप जानते हैं 1917 हो जाएगा इसका आंसर। असहयोग 1920 आपका 1920 हो जाएगा। डांडी मार्च हुई थी 12 मार्च 1930 को, तो इसको लिख लेते हैं हम आपका 1930। और भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था भाई आपका 1942 में, तो आप मिलान कर दीजिए, पहले 17 आएगा, फिर 20 आएगा, फिर 30 आएगा, फिर आपका 42 आएगा, यानी कि आपका पहले 1 2 4, 1 2 4 किसमें आ रहा है आपका, 1 2 4 आ रहा है आपका ए ऑप्शन में आपका दोस्तों। तो ये हमारा हो गया ए ऑप्शन आपका राइट दोस्तों आपका। चलिए आगे, और ये क्वेश्चन बचे हैं, दो तीन क्वेश्चन और बचा है बस आपका। ये है आपका मोहिनी अट्टम परंपरागत नृत्य है। देखिए आपका मोहिनी अट्टम है आपका केरल का, और कथकली कहाँ का है? कथकली भी आपका केरल का ही है दोस्तों। चलिए आगे, ये आपका जो क्वेश्चन था काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नृत्य वाला टॉपिक कंप्लीट कर लीजिए क्योंकि एक क्वेश्चन आपका आना ही आना है। चलिए आगे, यहाँ पे आपका एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय नारी कौन थी भाई? भारतीय नारी कौन थी? तो ये थी आपकी बछेंद्री पाल। इसमें हो जाएगा आपका ए ऑप्शन आपका राइट दोस्तों। अगर बात करें कि संतोष यादव जो है ना, ये दो बार चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला थी, दो बार है ना, कितनी बार चढ़ी? दो बार आपका। तो चलिए दोस्तों आगे, और बाकी देखिए आपका पीटी उषा जी के बारे में देखिए आपका जो पीटी उषा जी है ये आपका उड़न परी के नाम से जानी जाती है। उड़न परी के नाम से कौन जानी जाती है दोस्तों? ये आपका पीटी उषा हो जाएगा। इसमें आपका डी ऑप्शन देखिए वैसे तो इसका आंसर क्या था? आपका ए ऑप्शन था। संतोष यादव जी के बारे में हमने देख लिया, पीटी उषा जी के बारे में हमने देख लिया। चलिए दोस्तों, और बाकी देखिए आप सभी बताइए कि आज की जो क्लास है कैसी रही। और देखिए आपके लिए अच्छी अच्छी क्लास जो है सभी सब्जेक्ट की लाई जाएगी दोस्तों।